अपराध नियंत्रण एवं विधि व्यवस्था के लिए बिहार पुलिस ने सात थाने और छियानवे टीओपी को फिर से सक्रिय किया है। पटना जिले में सर्वाधिक पांच थाने और तिरपन टीओपी को फिर से सक्रिय किया गया है। ये ऐसे थाने और टीओपी है जो कि लंबे समय से निष्क्रिय थे। ग्रामीण इलाकों में भी नौ अधिसूचित ओपी को क्रियाशील बनाने का निर्णय लिया गया है। इसमें पांच ओपी के भवन निर्माणाधीन है, जबकि शेष के लिए भूमि चिन्हित और अधिग्रहण करने की कार्रवाई अब भी चल रही है। पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने शुक्रवार को बताया कि पिछले दो महीने में 16 जिलों में छियानवे टीओपी को कार्यरत किया गया है। पटना में तिरपन टीओपी के बाद मुजफ्फरपुर में 12, जबकि वैशाली और कटिहार में पाँच पाँच टीओपी को फिर से सक्रिय किया गया है। यहाँ पुलिस बल की भी तैनाती कर दी गई है। प्रत्येक टीओपी में एक पुलिस पदाधिकारी या फिर हवलदार के साथ तीन चार सिपाही तैनात किए जा रहे हैं। बता दें कि शहरी क्षेत्र में बने टीओपी पुलिस थानों की आंख कान बनने वाली है। समय समय पर यह क्षेत्र की खैरियत और घटनाओं से संबंधित थानों को अवगत कराएंगे और टीओपी के पुलिस कर्मियों का बीट और वार्ड निर्धारित भी किया गया है। टीओपी का काम अपने क्षेत्र में सघन गश्ती और पेट्रोलिंग करना होगा और इसके अलावा जनता की शिकायतें भी सुनना होगा, साथ ही अंकित भी करना होगा। और बता दें कि वारंट समन की नोटिस का तामिला कराना, बैंक एटीएम, डाकघर इत्यादि की सुरक्षा के लिए चेकिंग करना भी इनकी ही जिम्मेदारी होने वाली है। एडीजी ने बताया कि राज्य में 1100 से अधिक पुलिस थाने हैं, इसमें से सात थानों को क्रियाशील किया गया है, जबकि अन्य जो है इक्यावन निष्क्रिय थानों को भी सक्रिय किया जाएगा। इसमें 35 थानों का भवन निर्माणाधीन है और पांच थानों का क्षेत्राधिकार निर्गत नहीं होने के कारण वर्तमान में वह ओपी के रूप में कार्यरत है। कुछ थानों के भवन के लिए जमीन को चिन्हित करने की कार्रवाई भी चल रही है। जल्द ही यह काम पूरा भी कर लिया जाएगा। यानी कि एक बार आपको फिर से जानने की जरूरत है कि अपराध नियंत्रण एवं विधि व्यवस्था के लिए बिहार पुलिस ने सात थाने और छियानवे टीओपी को फिर से सक्रिय किया है। पटना जिले में सर्वाधिक पांच थाने और तिरपन टीओपी को फिर से सक्रिय किया गया है। ये ऐसे थाने और टीओपी है जो लंबे समय से निष्क्रिय थे और ग्रामीण इलाकों में भी नौ अधिसूचित ओपी को क्रियाशील बनाने का निर्णय लिया गया है। इसमें पांच ओपी के भवन निर्माणाधीन है, जबकि शेष के लिए भूमि चिन्हित और अधिग्रहण करने की कार्रवाई भी चल रही है। पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने शुक्रवार को बताया कि पिछले दो महीने में 16 जिलों में छियानवे टीओपी को कार्यरत भी किया गया है। पटना में तिरपन टीओपी के बाद मुजफ्फरपुर में 12, जबकि वैशाली और कटिहार में पाँच पाँच टीओपी को फिर से सक्रिय किया गया है और यहां पुलिस बल की भी तैनाती कर दी गई है। प्रत्येक टीओपी में एक पुलिस पदाधिकारी या हवलदार के साथ तीन चार सिपाहियों को तैनात भी किए जा रहे हैं। बता दें कि शहरी क्षेत्र में बने टीओपी पुलिस थानों की आंख कान बनेगी और समय समय पर यह क्षेत्र की खैरियत और घटनाओं से संबंधित थानों को अवगत कराते रहेगी। टीओपी के पुलिस कर्मियों का बीट और वार्ड भी निर्धारित किया गया है और टीओपी का काम अपने क्षेत्र में सघन गश्ती और पेट्रोलिंग से करना ही होगा और इसके अलावा जनता की शिकायतें भी सुननी होगी, अंकित भी करना होगा। वारंट, समन, नोटिस का तामिला कराना, बैंक, एटीएम, डाकघर इत्यादि की सुरक्षा के लिए चेकिंग करना भी अब इनकी ही जिम्मेवारी होने वाली है। और बता दें कि एडीजी ने बताया है कि राज्य में 1100 से अधिक पुलिस थाने हैं, इनमें से सात थानों को क्रियाशील किया गया है। जल्द ही इक्यावन अन्य निष्क्रिय थानों को भी सक्रिय किया जाएगा और इसमें 35 थानों का भवन निर्माणाधीन है। पांच थानों का क्षेत्राधिकार निर्गत नहीं होने के कारण वर्तमान में वह ओपी के रूप में कार्यरत है और कुछ थानों के भवन के लिए जमीन चिन्हित करने की कार्रवाई भी चल रही है और जल्द ही इस काम को पूरा भी कर लिया जाएगा।